अगर सफर है लंबा और सिलेक्शन है आपकी मंजिल, तो हो जाइए तैयार और पकड़ लीजिए अपने एग्जाम प्रिपरेशन की रेल, क्योंकि testbook लेकर आया है शुभारंभ सेल। जी हां, इस 26, 27 और 28 फरवरी को testbook आपके लेकर आया है सभी testbook supercoaching पर up to 90% off and 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप SSC, banking, KVS, UGC NET, LIC, AJEE, GATE, state PSC, UPSC, defence जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस मौके को हाथ से नहीं जाने दीजिए। अभी जाइए, इस ऑफर का लाभ उठाइए, only on testbook supercoaching.
Hello guys, welcome back. कैसे हैं आप सारे लोग? अरे बाबा तुम आगे कहीं नहीं बढ़ रहे हो आज। जा जा जा, प्लीज ये मत बोलो कि तुम हैंग कर चुके हो। हाँ, thank God. हमें लगा कि हमारी किस्मत थोड़ी सी भी खराब चल रही है। Welcome guys, कैसे हैं आप सारे लोग? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे, और अगर अच्छे नहीं हो तो अच्छे हो जाओ, क्योंकि जिंदगी का काम है तुमको रुलाना और तुम्हारा काम है जिंदगी को हर बार शिकस्त दे के ये बताना कि मैं हर बार खुश रहूंगा, कोई ना कोई रास्ते में जरूर निकालूंगा। Welcome to the class guys. अब चूंकि आपको पता है कि 10 दिन आपके बचे हुए हैं बस अभी एग्जाम में, तो अब पेपर वही जो आपका सिलेक्शन दिलाए है ना, तो बिल्कुल वैसे ही अपने को तैयारी करनी है, क्वेश्चंस अपने को वैसे ही लाने हैं, बिल्कुल वैसे ही एक माइंडसेट के साथ अपने को चलना भी है एग्जैक्ट प्रॉपर तरीके से कि हाँ भाई अपने एग्जाम के क्वेश्चन जो होंगे अपने को कैसे करने हैं, ठीक है, राइट, गुड। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर अपने आज के सेशन को फटाफट तरीके से। Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. ये आपका टेलीग्राम का चैनल है, इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। आज इकलौता, मतलब आज आखिरी दिन है आपका इस सेल का। अगर आप एमटीएस का बैच ले रहे हैं या फिर अगर कोई पर्टिकुलर आप एग्जाम का बैच ले रहे हैं, मान लीजिए किसी इस एग्जाम का बैच है, तो वो ढाई सौ रुपये तक में आपको मिल जा रहा है, ठीक है। आपको कोड क्या लगाना है, just have to use this code Divya, तो ऑटोमेटिकली प्राइसेस जो होंगी आपको ये प्राइसेस कम में मिल जाएंगी। बात समझ में आई? Good morning, good morning everyone. आगे बढ़ जाते हैं। आज का सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। पूरे भारतवर्ष में हम बात करते हैं कि किस दिन को बांग्लादेश में विजय दिवस और भारत में हम इसे मनाते हैं विजय दिवस में, पूरे भारत में हम इसे विजय दिवस के रूप में हम इसे मनाते हैं। कौन सा डेट है वो? 16 दिसंबर, 16 दिसंबर, 16 दिसंबर। क्या हो गया भैया क्लास में आज बीते सभी कितने क्यों हैं? क्लास शेयर करो जल्दी जल्दी। मैं अभी तो क्लास शुरू हुई है, तुरंत क्वेश्चन तो तुरंत क्वेश्चंस नहीं तो कितनी देर बाद क्वेश्चंस आएंगे? क्वेश्चन तो तुरंत आने होंगे। आइए अब इसकी कहानी के बारे में एक बार जान लेते हैं। 16 दिसंबर की कहानी के बारे में जान लेते हैं। चूंकि आपको पता था क्या कि ये जो बांग्लादेश है, जो कि पहले क्या था, ईस्ट बंगाल था, ये ईस्ट बंगाल किसके पास गया था? ये ईस्ट बंगाल आपके पाकिस्तान के पास गया था। जहां पे जाने के बाद जो खबरें आई और जहां पे जाने के बाद जो चीजें देखी गई, वो क्या देखी गई कि यहाँ पे 30 लाख मुसलमानों को गला काट दिया गया। और अपने आप को ये क्या कहते हैं, अपने आप को इस्लामिक स्टेट कहते हैं, जो खुद किसी, अगर तुम मुसलमान की अगर तुम रक्षा नहीं कर सकते हो, अगर तुम मुसलमान को अगर नहीं मान सकते हो, तो तुम अपने आप को किस हिसाब से कहते हो कि हम एक मुसलमान का देश है, जो मुसलमान को प्रतिनिधित्व करता है हम उसका देश है। अब यहाँ पे सारे लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू किया, सारे लोग यहाँ से जाना चाहते थे, निकलना चाहते थे, और उस मोमेंट पे इनके विद्रोह में, इनको अलग होने में इनके पास कोई पावर नहीं थी जो इनकी मदद कर सकती थी। उस टाइम पे भारत ने इनकी मदद करी, भारत ने इनको निकाला, और हमारे भारतीय, हमारी तीनों विंग जो हैं हमारी डिफेंस की, इनकी प्राणों की आहुति गई, इनकी डेथ हुई, ये लोग शहीद हुए बस इस देश को आज़ाद कराने में, इस देश को सही करने में। बात समझ में आई? तो इस दिन को आपकी विक्ट्री डे माना जाता है बांग्लादेश में भी और भारत में भी हम इसे विजय दिवस के रूप में जानते हैं। एक किताब लिखी गई है निर्वासन। कौन सी किताब लिखी गई है? निर्वासन। आपने बताना है कि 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 क्यों भैया फेमस होने पे क्या हो जाता है, कोई दिक्कत होता है क्या? बताइएगा। Who among the following is the author of the book Nirvasan? Nirvasan कहानी के जो ऑथर कौन रहे हैं? बिल्कुल शिवेंदु, बिल्कुल। तुम लोग को बकवास करना है ना मैम, CHSL के लिए इंपॉर्टेंट है मैम, इसके लिए इंपॉर्टेंट है मैम, उसके लिए इंपॉर्टेंट है। जब जीएस चल रही तो ऑब्वियसली सबके लिए इंपॉर्टेंट है ये। मैम तस्लीम नसरीन, वेरी गुड, अपने लेखन के लिए बहुत ज़्यादा जानी जाती हैं, अक्सर आना अपनी थोड़ी सी ज़्यादा क्रिटिसिज्म के लिए भी काफ़ी ज़्यादा जानी जाती हैं, और कई बार अपने ट्विटर में लिखे गए ट्वीट की वजह से भी काफ़ी ज़्यादा चर्चे में रहती हैं। सर्वे ऑफ इंडिया जो है ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा कंडक्ट किया गया था, फटाफट से बताइएगा। अरे मनीशंकर पढ़ ले भाई। Home affairs, home affairs, are you guys sure about it कि होम अफेयर्स ने करवाया है?
सबने बी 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 जवाब दे रहे, सब एक दूसरे का देख देख के जवाब दे रहे, बस एक पवन का जवाब अभी तक सही आया है, बाकी और किसी का नहीं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने इस बार करवाया था आपका सर्वे ऑफ इंडिया, है ना, कि देश में किस प्रकार से विज्ञान चीजों को भी बढ़ोतरी किया जा सके। नो, डी होगा, yes you are right, D होगा। एक का जवाब बस सही है इस बार और सबका जवाब जो है वो गलत है। ब्लैक बॉक्स फ्लाइट रिकॉर्डर के बारे में तो हम सब जानते हैं, आपको पता ही होगा, अभी तो हाल फिलहाल में चर्चे में भी था ये कि इसमें सब कुछ रिकॉर्ड हो जाता है, सारी चीज़ें इसमें रिकॉर्ड हो जाती है, तो चीज़ें पता चल जाएगी, फ्लाइट में जितनी भी चीज़ें हुई उसके रिकॉर्डिंग इसमें हो जाती हैं। आपको बताइएगा कि इसका इन्वेंशन किसने किया था? Pawan, Harshit, Akbar, NC, good, very good. David Warren, कौन है भैया? डेविड वॉर्न जी ने किया था इसका इन्वेंशन। इन्वेंशन याद रखिएगा। अगले सवाल पे आइएगा। Parliament of which of the following countries known as a great people Khural, किस देश की संसद को बुलाते हैं? ग्रेट पीपल खुराल के नाम से भी जाना जाता है। अब नाम से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये क्या है, मतलब नाम से समझ में आ रहा हो कहाँ का होगा। मंगोलिया, यस, कहाँ का है मैम ये? मंगोलिया का। Ishnath, very good. Governmental palace है, अब पार्लियामेंट है तो जाहिर सी बात है कि मैम गवर्नमेंटल पैलेस ही होगा। Banks in India are nationalised for the first time in which year? आओ इसकी कहानी को पहले जानते हैं। ऐसे समझो, 1947 में आपका देश आज़ाद हुआ, 1949 में आरबीआई को नेशनलाइज किया गया, 1949 में आरबीआई को नेशनलाइज किया गया। 1950 से 1955 के दौरान पर हमारे यहाँ 555 बैंक जो थे ये बैंकरप्ट थे। हमारे यहाँ 555 बैंक जो थे ये बैंकरप्ट थे। अब कौन से बैंक को नेशनलाइज करते, जिस बैंक के पैसे ही नहीं उसको नेशनलाइज कैसे करोगे? अरे बउआ, बैंक के पैसे भी तो होने, कैसे 1950 में बैंकों को नेशनलाइज कर दोगे? बैंक के पैसा तो होना होगा पहले, पैसा तो था ही नहीं बैंकों के अंदर। ब्रिटिशर्स तुम्हारे लिए पैसा जमा करके जाते, नहीं करके जा सकते थे, है ना। और उतनी जो लूटपाट मची, पाकिस्तान भारत पाकिस्तान का बंटवारा, तो बैंक बचे रहते। और किसी भी देश की अर्थव्यवस्था जो होती है ये बैंक से, वेरी गुड राजश्री, वो बैंक से ही डिसाइड होती है बैकबोन। 1969 में, क्या, क्या 1969 में 14 आपके नेशनल, 14 आपके जो हैं आपके नेशनल, आपके बैंकों का नेशनलाइजेशन किया गया था। और उसके कुछ सालों बाद वापस से आपके 6 और निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। अब बैंकों की कैटेगरीज को पहले आपको समझना पड़ेगा। क्या जैसे मैम, बैंक के कितने प्रकार होते हैं, कितनी कैटेगरीज होती हैं। मैंने सबसे पहला जो आपको कहा, जो आपको पढ़ना होता है, वो आपने क्या पढ़ना होता है, कमर्शियल बैंक्स पढ़ना होता है। वो आप क्या पढ़ते हो, कमर्शियल बैंक्स, जो कि आरबीआई के एक्ट शेड्यूल 2 में दिया गया कमर्शियल बैंक का जिक्र दिया गया है, ठीक है।
इसके अलावा कोऑपरेटिव बैंक्स है, पेमेंट्स बैंक है, स्पेशलाइज्ड बैंक है, जो अपने अपने पर्टिकुलर चीज़ों के लिए क्या करते हैं। शुक्रिया आकाश, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, फ़ैन हो गए, बहुत अच्छा लगा जान के, thank you so much. Please आप पढ़ ले थोड़ी देर। ओके चलिए, अकबर को बोला जाता था कि एक बहुत ही अच्छा खिलाड़ी है, किसका? नाकारा का। ऐसा नाम भी है ना, देखो हम कुछ नहीं कह रहे हैं, नाकारा हम कुछ नहीं बता रहे इसको, ठीक है। हम्म, मैंने कुछ भी नहीं कहा है। जी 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 जी, तुम लोग अपने हिसाब से मतलब मत निकालना। इसमें से कौन सा टैक्स जो है ये डायरेक्ट टैक्सेस है, फटाफट से बताइएगा, बताइएगा। प्रदीप कह रहे हैं कि मैम डी सेल्स टैक्स, राशि के साइज, अच्छा okay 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 okay. Income, property, sales. आपकी जो इनकम पे जो टैक्स लगता है वो डायरेक्ट टैक्सेस है, प्रॉपर्टी पे जो टैक्स लगता है डायरेक्ट टैक्स है, सेल पे जो टैक्स लगता है डायरेक्ट टैक्स है। याद रखिएगा ये सारे टैक्स क्या होता है, ये डायरेक्ट टैक्सेस के कैटेगरीज में आते हैं। आप पे किसी प्रकार से इनडायरेक्ट टैक्स नहीं लगाया जाता है कि तुम ये सामान खरीदोगे तुम्हारे सामान में किसी प्रकार से हम इधर से भी हिडन कॉस्ट के तौर पे लेंगे या इनडायरेक्ट तरीके से हम लेंगे, ऐसा नहीं करते हैं, ठीक है। इस बातों को ध्यान में रखिएगा। अब अगर आपको ऐसा लगता है, समझ लीजिए कि जो बच्चे हैं जो कमा नहीं रहे हैं वो टैक्स नहीं दे रहे हैं, तो ये गलतफहमी है। अभी की सरकार ने, देखो मैं कुछ नहीं कह रही हूँ, लेकिन टैक्स थोड़ा सा ज़्यादा लेती है। आप जितना कमा रहे हैं उसके ऊपर टैक्स ले रही है, आपका जो पूरा अमाउंट आ रहा है साल में, उसके बाद पहले तो महीने महीने टैक्स काट लो, है ना, उसके ऊपर फिर फिर अलग से टैक्स काट लो, ऐसा कंडीशन है। आप अगर एक चॉकलेट तक भी खरीदते हो ना, आपने उसके ऊपर भी टैक्स दे रखा है, ठीक है। आपने ये जो रिमोट भी जो खरीद रखा है ना, आपने इसके ऊपर भी टैक्स दे के रखा हुआ है। हर चीज़ के ऊपर टैक्स है, हर चीज़ के ऊपर। अरे मैं एक छोटी छोटी चीज़ बताती हूँ, अपन का ये कार्ड प्रिंटिंग होता है, ठीक है, ये कार्ड प्रिंटिंग होता है, जो अपना विजिटिंग कार्ड होता है, अपना कार्ड प्रिंटिंग होता है, इस पे तक भी, भी क्या होता है, इस पे तक भी अपने को टैक्स पे करना पड़ता है, ईच एंड एवरीथिंग। हम जितने हमारी कार्ड प्रिंटिंग होती है इस पे तक भी अपने को देना पड़ता है टैक्सेस। अब बताओ, क्योंकि बहुत स्तर में कार्ड प्रिंट होते हैं एक्सट्रीम में, ऐसी कंडीशंस हैं। नेक्स्ट ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट लीडर ऑफ ऑपोजिशन क्या बता रहा है, First leader of opposition to get the recognition to Indian Parliament was, yes, true Gaurav. चलिए सारे लोग फटाफट से जवाब देंगे। अरे ये फोन डिस्चार्ज हो गया। मैम डी बोले तो R S Singh, R S Singh, R S Singh. बहुत अच्छा है। देखो लोग फैन थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, आज़ादी के वक्त तक इंडियन नेशनल कांग्रेस के लोग फैन थे, क्योंकि भैया कांग्रेस की वजह से हमें आज़ादी मिली, कांग्रेस ने हमें आज़ादी दिलाई। जो दिखता है वो बिकता है वाला कंडीशन था। Exactly exactly. इसके बाद क्या हुआ आगे समझना बातों को। बहुत भारी मतों के साथ जीती 1952 में। अगर मैं बात करूं तो 1969 तक कोई विपक्ष था ही नहीं, लोकसभा में कोई भी विपक्ष नहीं था और नो ऑपोजिशन। तुम समझ रहे हो ये डेमोक्रेसी के लिए कितना खतरनाक बात था कि कोई विपक्ष में नहीं है, कोई ऑपोजिशन में नहीं है। मतलब सरकार, देखो पावर हमेशा करप्ट करती है, सुप्रीम पावर, एब्सोल्यूट पावर हमेशा करप्ट करती है, याद रखना। आपको पता है कि आपको बोलने वाला कोई है ही नहीं, आपको चार्ज करने वाला कोई है ही नहीं। आप समझ रहे हो कंडीशंस को। यहाँ पे 1969 में कोई भी विपक्ष का नेता नहीं था। 1969 तक, 1969 में राम सुभग सिंह जो है ये पहले विपक्ष के नेता बने थे। इसलिए हमेशा बोला जाता है कि जब तक पावर नहीं होगी, जब तक पावर नहीं होगी, राम सुभग सिंह जो कि आर एस सिंह के नाम से जिन्हें आप जानते हैं, ये सबसे पहले विपक्ष के नेता बने थे आपके। इसके बारे में ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आइए अगले सवाल की तरफ। मैनग्रोव फॉरेस्ट जो कि इंडिया में है वो कहाँ मिलती है आपको? मान जितने भी आपके मैनग्रोव फॉरेस्ट है ये आपने कहाँ मिलने होते हैं? नहीं, इसकी एक खासियत होती है 25 degree north, 25 degree south. Ma'am C बोले तो वेस्टर्न घाट, अच्छा ठीक है। क्या बात है, आजकल पवन एकदम सही जवाब दिए जा रहा है। दिनेश गुड, ईशनाथ कहाँ है जवाब? डेलेटिक कोस्ट में मैनग्रोव। अरे बाबा तुम लोगों ने कैसे इसका जवाब वेस्टर्न घाट देना शुरू किया था? मैंने सवाल क्या पूछा था? मैनग्रोव फॉरेस्ट पूछा था मैंने, तो फिर गजब तरीके से ध्यान दो, इन्हें उच्च और विकिरण की आवश्यकता होती है। <coughs> उनकी जड़ों को मध्य में खारे पानी में ये छानने में मदद करता है। ये हिंदी तो अलग ही है, बट यस वो पानी पानी की जरूरत जो होती है वैसी जरूरत आपको पड़ेगी ही पड़ेगी। वेरी गुड, आगे बढ़िएगा। देख रहे हो तुम लोग फैन बना रहे हो आजकल क्लास में, जो मेरे प्यारे प्यारे से बच्चे आ रहे हैं ना, इसीलिए।
Okay, no issues, no issues. Khyber pass जो है ये किस जगह पे खाइबर पास है? सबसे इंपॉर्टेंट है भाई ये, कई बार हमारे पास जीएस में जीके में ये सवाल हमसे पूछ दिया गया है। खाइबर पास इंडिया पाकिस्तान, तो मैकमोहन लाइन कहाँ गया फिर? Where is McMahon line? Khyber pass Afghanistan और पाकिस्तान के बीच में लाई करती है। Please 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 do remember. Rajshri, Ashwin, Pawan, very good, Sunny, Monica, good. कहाँ पे? पाकिस्तान और अफगानिस्तान वाली जो आपकी लाइन है ना, ये खाइबर दर्रा जो है ये उनसे जुड़ा हुआ है, ये पूरा का पूरा दर्रा जो है आपका। जैसे हमने कितनी बार तो ये वाली चीज़ करा रखी है, उसके बाद कैसे इंडिया वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 जो है ये किन के द्वारा लिखी गई है? अगर मैं बोलूँ जिनके द्वारा लिखी गई है, इनको कितने सालों तक काला पानी की सजा दी गई थी। काला पानी तुम सोच रहे हो कितना भयंकर होता था काला पानी। वी डी सावरकर, किनके द्वारा? वी डी सावरकर। कई बार अलग अलग इल्जाम लगे, कई बार इनको बोला गया कि ये ज़्यादा हिंदुत्व की विचारधारा में है और गांधी जी को सपोर्ट नहीं करते हैं, गांधी जी के लिबरलिज्म को, उनके फैक्ट्स को, फैक्चुअल बेसिस को सपोर्ट नहीं करते हैं। दोनों को अपोजिट होने का कई बार इल्ज़ाम लगाया गया, दोनों को नहीं, मतलब वीर सावरकर जी को स्पेशल इल्ज़ाम लगाया गया है जी। आगे बढ़ जाइएगा फटाफट तरीके से। नहीं बच्चा, I am really really tired. Actually हुआ यूँ है कि आज मेरा एक केस है तो उसकी वजह से मैं रात भर मेरी नींद नहीं हो पाई है। फिर आप लोग की पीपीटी भी रहती है, पीडीएफ भी रहती है, तो रात भर नींद नहीं हो पाई। तो जैसे आप लोग देख पा रहे होंगे कि आंखों में अभी तक मेरी आंखें जो है वो खुलने वाले स्टेज में नहीं है, है ना। जापान की पार्लियामेंट का नाम क्या है? इसका नाम बहुत अच्छा है, ये लोग बोलता है डाइट कर लो। क्या बोलता है? डाइट कर लो। यस, कैसे याद करा था डाइट? इसका इजी पड़ जाता है, लेकिन सीरियसली तुम लोग को जापान को सीरियसली मत देना चाहिए कि ये एक जगह है जिन्होंने पता नहीं कितने सारे अर्थक्वेक देखे हैं, कितना कुछ है जिनको तबाह करने के लिए लाया गया था, लेकिन ये लोग जो है कभी तबाह हुए नहीं। ओके, फोन डिस्चार्ज हो गया था। चलिए बाबू, क्या कह रहा है? Indian constitution deal with the cultural and educational right के साथ कौन सा डील करता है? आर्टिकल 29 एंड 30। एक बात बताओ, अगर आप चाहते हो कि आप अपने धर्म का, अगर आप चाहते हो कि आप अपने धर्म का प्रचार प्रसार करो एंड you want कि हम उस धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए क्या करें, अपनी ही भाषा का या अपने रिलीजन का स्कूल खोले, तो क्या आपको अलाउड है ये खोलना? हाँ या ना? अलाउड है आपको खोलना? ठीक है। अच्छा, अब मैंने कहा आपको राइट टू एजुकेशन के बारे में मैंने बात करा, मैंने बात करा आपसे राइट टू एजुकेशन के बारे में, हर किसी को शिक्षा का अधिकार है। एक बात बताओ, क्या मदरसा इसके अंदर पड़ेगा राइट टू एजुकेशन के परव्यू में? क्या मदरसा या फिर कोई भी रिलीजियस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो है, क्या वो इसके अंदर पड़ेगा? Yes, I am talking about 21A first of all. चलिए बताइए फटाफट से। यस, अच्छा, यस, ओके, अच्छा, यस, बहुत अच्छा, यस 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 यस, बहुत अच्छा, यस, बहुत अच्छा। दो तीन लोगों का जवाब बस सही आया है। बिल्कुल भी नहीं। मदरसा, संस्कृत विद्यालय या फिर कोई भी ऐसा विद्यालय जो कि आप रिलीजियस संस्कृत तो पढ़ेगा। अब मैं जैसे मदरसा है, क्या देती है वो? धार्मिक एजुकेशन देती है। कोई भी ऐसा विद्यालय जो कि धार्मिक एजुकेशन देने के लिए खोला गया है, है ना, ये सारे राइट टू परव्यू में, राइट टू एजुकेशन वाले परव्यू में नहीं फॉलो करते हैं, बिल्कुल भी नहीं फॉलो करते हैं। फॉलो करते ना तो आप आसाम में इनको बंद नहीं करवा सकते थे, नहीं फॉलो करते हैं। एजुकेशन का मतलब है जो एजुकेशन होता है, एजुकेशन का मतलब ये नहीं होता है वो हम घर में आप देते हो एजुकेशन कि भगवान एक है, भगवान ये है, अली बे ते से, चलो ये है वो है, आप घर में देते हो एजुकेशन। आप पूरी जिंदगी बच्चों को ना साइंस पढ़ाइएगा, ना अंग्रेजी पढ़ाइएगा, ना आप बच्चों को बता रहे हैं कि दुनिया में क्या हुआ, हिस्ट्री में क्या हुआ, ज्योग्राफी में क्या है, नदी कहाँ है, पहाड़ कहाँ है। भगवान देख लेंगे सारी नदियां पहाड़ भगवान देख लेंगे, किस मिट्टी में टमाटर की फसल किस मिट्टी में उपजेगी भगवान देख लेंगे, हम तो काली मिट्टी में उगाएंगे, क्यों नहीं उग जाएगी, जरूर उग जाएगी। अरे ब्लैक हमें तो क्या करना है, हमें कॉटन निकालना है, पानी पीना है, कोई बात नहीं, हम छिलका लेक का पानी जाके पियेंगे। क्यों, आपको पता है छिलका लेक का पानी के बारे में? कोई बात नहीं, उस जल को मीठा हो जाएगा, हम पढ़ेंगे मीठा हो जाएगा। ऐसा नहीं होता है ना। You need to study properly. क्या आपको पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, मॉडर्न एजुकेशन पढ़ने की आपको जरूरत पड़ेगी तब जाके। चलिए ध्यान रखिएगा। और जिन जिन लोगों ने हाँ हाँ बोला है ना, तुम लोग याद रखना, तुम लोग मेरी नज़र पर चढ़ गए हो अभी दो मिनट, अभी तुम लोग को मैं पूरी क्लास में सुनाने वाली हूँ। टोडा ट्राइब जो है, ये ट्राइब जनरली किस जगह में पाई जाती है? राष्ट्र का जवाब आया हम तमिलनाडु, और किसका जवाब आ चुका है? Okay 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 ma'am ma'am ma'am, Tamil Nadu, very good.
तोड़ा आपकी कहाँ पाई जाती है? तमिलनाडु में पाई जाती है। वेन्यार कहाँ पे पाई जाती है? वेन्यार कास्ट कहाँ पे पाई जाती है? तमिलनाडु में पाई जाती है। Remember this. Well known Elephanta इनमें से अभ्यारण्य हाथियों के लिए कौन सा है? अब अगेन ये बहुत ही फेमस है, इट्स पेरियार। पेरियार जो है ये हाथियों के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। अरे बाबू तुम कहाँ जा रहे हो? एशियन एलिफेंट्स के लिए सबसे ज़्यादा पेरियार जो है ये आपका फेमस है। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, बार बार बता दे रही हूँ। अगले सवाल पे आ जाइएगा। Which of the following is not an official language of the United Nation? United Nation में इनमें से कौन सी एक आधिकारिक भाषा नहीं है? इवन अरबिक है उनकी आधिकारिक भाषा, चाइनीज भी है, स्पेनिश भी है, बट पोर्टुगीज इनकी नहीं है ऑफिशियल लैंग्वेज में। बताओ जरा मैम, पुर्तगाल कब से बेचारे कोशिश कर रहे हैं, छह उनके भाषाएं हैं लेकिन एक भाषा इनमें से इनकी नहीं है। आगे बढ़िएगा। In which of the following state of India, क्या लिखा है, परमागेंटिस मॉनेस्ट्री सिचुएटेड। अच्छा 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 अच्छा, ओके गॉट इट। एक मठ है, ये मठ जो है पेमिगेतस जो भी मठ है, माफ कीजिएगा गलत मैं बोल रही हूँ इसके बारे में, तो ये कहाँ पे सिचुएटेड है? बेटे राहुल जवाब देना इसका जरा। बेटे राहुल, अरुणाचल नहीं, सिक्किम, सिक्किम की है, याद रखिएगा कहाँ की है, सिक्किम की है। ये चर्चे में आई थी यहाँ पे एक बार, आ, क्या एक मूवमेंट हो रहा था तो उसी में इसके बारे में एक बार चर्चे में बात हुई थी जी। आगे बढ़ जाते हैं अगले सवाल की तरफ। On July dash man walked on the moon for the first time. कितने तारीख को नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो है 21 जुलाई 1969 को मून पे गए थे, आपको याद होगा। अपोलो 11 न्यूक्लियर मॉडल था, मून के सरफेस पे उतरे थे और in area called the sea of tranquillity. Russia ने बोला कि गलत बात है, वो सब कुछ झूठा बताया गया है, कोई भी मून पे नहीं गया था, झूठ बोला गया, रशिया ने प्रूफ के साथ बताया था। तो दोनों सुपर पावर हैं, दोनों अपने अपने बारे में चीज़ों को बताते रहते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। Which institution has inaugurated Aqua Map Water Management and Policy? किस इंस्टीट्यूशन ने ये निकाला है? अब देखो हमारे यहाँ एक साथ बहुत चीज़ रही है, वो है जल संरक्षण को लेके बहुत ज़्यादा चीज़ों को हम जल प्रबंधन प्रथाओं को, जल को स्टोर करने के बारे में जब बात आती है उन चीज़ों को हमने बहुत ध्यान से बना के रखा। Ma'am IT Madras, IT Madras, बहुत बढ़िया। किसने जल प्रबंधन और नीति केंद्र को किसने किया है इस बार? मैम आईआईटी मद्रास ने किया है। Nalagarh medical device park project जो है ये प्रोजेक्ट किस राज्य का प्रोजेक्ट है? ध्यान से जवाब दीजिएगा इसका।
ए बोली तो आकाश का जवाब सही है। Pawan, Akash, Hitesh, army, Gaurav, very very good, Akbar good, Himachal Pradesh. अगले आइएगा। Chartered accountant bill seeks to be set up a coordination committee headed by, किसके द्वारा? मैम अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट की बात है, उनके संबंध की बात है, वहां पे अकाउंट्स की बात है, तो इसका तो मैम कौन देखेगा? कॉर्पोरेट स्ट्रीट के मिनिस्टर्स तो नहीं देखने जाएंगे। हाँ, लेकिन कॉर्पोरेट अफेयर्स के सेक्रेटरी जरूर देखेंगे चार्टर्ड अकाउंट बिल में। अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, जो कोऑर्डिनेशन कमेटी होती है इसको तो एटलीस्ट सेक्रेटरी हेड करेंगे, इसको कौन हेड करेगा बेटा? नहीं, फाइनेंस कमीशन क्यों हेड करेगी? समझो ना बात मामले को, क्यों हेड करेंगे? अब यहाँ पे जो सचिव साहब जो मौजूद है, सचिव साहब हेड कर लेंगे चीजों को। आगे देखिएगा, ऑफिशियल डेटा जो है, नर्स का पॉपुलेशन कितना है हमारे यहाँ? नर्स का पॉपुलेशन 1.96 हर थाउजेंड में 2022 के हिसाब से। पंजीकृत जितनी भी आपकी काम कर रही दाई हैं, नर्स सहयोगी हैं, महिला स्वास्थ्य है, इन सब के बारे में बात करें 33.41 लाख पंजीकृत रजिस्टर्ड। अब उनके बारे में नहीं बात कर रहे हैं जो अपने आप नर्स बन गई हैं, सुई उठा के नर्स बन गई, जिनको इंजेक्शन लगाने तक भी नहीं आता है, उनके बारे में बात नहीं कर रहे हैं। जी आकाश जी, 2022 का डेटा आया है, एक बार मैं क्लास ले लूँगी तुम लोग को, या फिर मैं क्लास के स्टार्टिंग में ना 2022 में जितनी भी नई नई चीज़ें आई हैं, इंक्लूड की गई हैं ना इस बार सेंसेक्स वाले में, जो आपका सर्वे हुआ वो सब पढ़ा देंगे आपको एक बार जल्दी जल्दी। आगे ध्यान दीजिएगा, which country has banned the export of wheat immediately citing a risk to food security? किस कंट्री ने एक्सपोर्ट जो है वीट का भी बंद कर दिया है, अभी कहीं भी भेज वेज नहीं रहे हैं हम लोग, वीट नहीं दे रहे हैं। रीज़न क्या है? फूड सिक्योरिटी का रिस्क आ सकता है, सारी जगह पे अभी भुखमरी की हालत चल रही है और ये इंडिया है। हमने बीते वक्त में, कुछ ही वक्त में जब सबके यहाँ भुखमरी चल रही थी, इंडिया ने भर भर के टन टन भर भर के हमने अफगानिस्तान, पाकिस्तान, तुम कुछ भी कहो, हमने भर भर के सबको दिए हैं। लेकिन अभी हमें बंद करना पड़ा है कि भैया हो सकता है कि अभी वेदर जो है, वेदर सही रहे ना रहे, ज़्यादा गर्मी पड़ जाए, है ना, गेहूं की फसल अच्छी हो ना हो, तो हमें अपने देश के लिए भी सेव करने की ज़रूरत है। Yes, wheat and sugar both, हमने दोनों का भी बंद कर दिया है। मेलकोट टेम्पल जो है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये आपकी किस जगह में सिचुएटेड है? Not in Odisha, it's in Karnataka बेटा। कहाँ पे? कर्नाटका। गुड। आगे ध्यान दीजिएगा, मैंने बोला कि number of which among the following will be maximum in the food chain. एक फूड चेन में सबसे ज्यादा किसकी संख्या ज्यादा होती है बताना। जब भी तुम लोग नॉन वेजिटेरियन लोगों को किसी चीज़ के बारे में कहना होता है या बताना होता है, प्रोड्यूसर कैसे बेटा, अगर सब प्रोड्यूसर ही हो जाएगा फूड चेन में तो कैसे काम चलेगा? डीकम्पोजर तो होना होगा। अरे नहीं यार, क्या हो गया तुम लोग को?
कंज्यूमर खाते जाओगे खाते जाओगे खाते जाओगे बैठ के, सिर्फ आएगा कहां से फिर? वेस्ट फैलता जाएगा फिर तो। अगर डिकम्पोज ही नहीं होगा, मैक्सिमम मैंने क्या बोला था, अगर डिकम्पोज ही नहीं हो रहा है तुम कैसे फूड चेन इमेजिन कर सकते हो? पूरा का पूरा चेन साइकिल ही तो पूरा ऐसे बना हुआ है। तुम लोग जैसे ही तुम लोग को बोलना कुछ होता था तुम लोग नॉन वेजिटेरियन लोगों को कि नॉन वेज क्यों खाते, फूड चेन गड़बड़ा जाएगा। नॉन वेज नहीं खाएंगे तो फूड चेन क्या होगा, गड़बड़ा जाएगा। पहले तो प्रोड्यूसर आएंगे जो प्रोड्यूस करेंगे, है ना, उसके बाद प्राइमरी जो खाएंगे भैया उसको। आगे बढ़ते हैं। अब ये फोन जो है थोड़ा बहुत I guess charge हो चुका है। अगले सवाल की तरफ। ये कौन है? ब्लॉक होना है क्या किसी को? ब्लॉक होना है क्या किसी को? मन है क्या? आगे बढ़िएगा। Which define the set of the rules to the govern country. ध्यान से समझो, कहीं भी किसी भी देश को चलाने के लिए जो जरूरत है वो जरूरत किसकी है? वो जरूरत है कॉन्स्टिट्यूशन की। जरूरत किसकी होती है? कॉन्स्टिट्यूशन की जरूरत होती है। अब दो तीन बातों को मेरी समझना। अब जहां जहां ये बोला गया है कि मैम इस देश का संविधान नहीं है, तो अगर ये बोला गया है तो क्या उस देश का सम, कोई रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है? तो इसका मतलब है क्या वो देश इतनी समझदार है कि अपने दिमाग में पूरे संविधान को रट के चल रही है? नहीं। अगर ये बोला गया है कि इसके पास कोई रिटन संविधान नहीं है, इसका मतलब ये है कि उसकी जो संविधान की जो बातें हैं वो अलग-अलग शेड्यूल्स में, अलग-अलग स्टैचुएट में लिखी गई हैं, अलग-अलग जगह में लिखी गई हैं, कोई एक किताब स्पेशली नहीं बनाई गई, मतलब अलग-अलग जगह में उसके हर एक रूल्स रेगुलेशंस मिलेंगे, है ना। लेकिन संविधान जो है वो सबके पास संविधान है, राइट। एक काम करो, क्लास में ये जो बकैती करने जो लोग आते हैं ना, इनको बहुत ज़रूरी होता है क्लास से हटाना। एक सेकेंड दो। हम्म, ठीक है, आगे बढ़िएगा अगले सवाल की तरफ। देखिएगा, what refers to the goal of a principle its most excellent and perfect form. First बताइएगा, अगर मैंने बोला किसी लक्ष्य सिद्धांत को उसके उत्कर्ष या उत्तम रूप में संदर्भित करता कौन? आइडल्स। कभी भी किसी संविधान को अगर बताना होता है चीजों के बारे में तो वो कौन बताते हैं? उसके आइडल्स बताएंगे।
अगले सवाल पे आइएगा। स्टेट गवर्नमेंट के पास अथॉरिटी होती है कि किस सब्जेक्ट पे ये कानून को बना सकती है। सबसे पहली बात समझिएगा, ना तो एशियन कंसर्न स्टेट का कंसर्न है, इसके बारे में आपके सेंटर है जो पार्लियामेंट है जो बैठी हुई है, नेशनल कंसर्न भी आपकी कौन बैठी हुई है, सेंटर बैठी हुई है, मतलब इनमें से कुछ भी नहीं। हाँ, बाकायदा स्टेट लिस्ट में जितने भी सब्जेक्ट्स आपके शामिल किए गए हैं उन सारी चीज़ों पे आप बना सकते हो। स्टेट लिस्ट में जितने भी मैटर आपके कंसर्न किए गए हैं आप बनाइए उसके ऊपर कानून, लेकिन इन जब चीज सारी चीज़ों के बारे में बातचीत है आप सजेशंस दे सकते हैं, जब मीटिंग होती है आप सजेशंस दे सकते हैं, लेकिन you can't say it कि भैया हम कानून बनाएंगे कि अब पाकिस्तान के साथ जो स्ट्रैटेजी हमारी होनी होगी, है ना, हम अपने हिसाब से डील करेंगे। लार्जेस्ट सोलर प्लांट जो है ये कहाँ पे आपका लोकेटेड है, फटाफट से। भदाला, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी वेरी गुड। कहाँ पे है मैम ये? राजस्थान में स्थित है। भदाला कहाँ पे स्थित है मैम? राजस्थान में स्थित है, याद रखिएगा। अगला, इनमें से कौन सा एक फेरस मेटल नहीं है? Ma'am zinc, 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 good. कुछ लोग का जवाब जा रहा है कहाँ पे? क्रोमाइट पे जा रहा है, वो थोड़े से वहां पे गलत जा रहे हैं, ध्यान रखिएगा। जिनका जवाब जा रहा था क्रोमाइट पे वो थोड़ा सा संभल जाइएगा, मैंने इस बार कुछ बोला नहीं है, लेकिन याद रखिएगा अगले सेशन में आपका जवाब ऐसा नहीं आना चाहिए। अगले सवाल पे आइएगा। किस मिनरल को जाना जाता है एज अ ब्राउन डायमंड भी इसको बुलाते हैं? क्या बुलाते हैं इसको? ब्राउन डायमंड, जैसे किसे ब्लैक डायमंड बुलाते हैं, कोयले को बुलाते हैं, इसे ब्राउन डायमंड बुलाते हैं किसे? लिग्नाइट को। लिग्नाइट को आप क्या बोलते हो? अच्छा, लिग्नाइट कोल जो है ये कहाँ पे पाया जाता है, इसके बारे में हमने आपको बताया था, जिक्र दिया था, बताइए फटाफट से। मैम बी नाइवेली, नाइवेली कहाँ पर है? नाइवेली कहाँ पे याद है? एक एक लाइन कर करके कर करके कर करके एक्सप्लेन किया था। झारिया, झारिया में नहीं बेटा, आपका लिग्नाइट जो कोल है सबसे ज्यादा पाया जाता है आपका नाइवेली में पाया जाता है। तमिलनाडु, तमिलनाडु। हम्म, आपको बताना है इनमें से कौन सा एक रिन्यूएबल रिसोर्स नहीं है। मतलब क्या है मैम? अक्षय ऊर्जा का संसाधन नहीं है। ये तो बहुत आसान है, इसका क्या है मैम? Natural gas. अगले सवाल पे आइएगा। आयरन कंटेंट कितना होता है? किसी भी हेमेटाइट पे आप जाते हो तो उसमें आयरन कंटेंट कितना होता है?
अगर मैं मैग्नाइट बोलूँ तो मैग्नाइट में आपकी 72.4% आपका परसेंटेज लोहा होगा। हेमेटाइट में अगर हम बात करें तो 69.9%, लेमेटाइट में 59.8%, इसमें मैम 60 से very good very good 60 to 70%, good. अगले सवाल पे आइएगा। फ्लेमिंगो फेस्टिवल जो है, ये फेस्टिवल्स किसको ऑर्गेनाइज किया जाता है? बेटा मैम पे कॉन्सेंट्रेट मत करो, मैं साइड हट जा रही हूँ, प्लीज थोड़ा सा ध्यान दे लो अभी सवालों के ऊपर। फ्लेमिंगो जो है फेस्टिवल आपका मनाया जाता है कहाँ पे? ये आंध्र प्रदेश में। कहाँ? आंध्र प्रदेश में। सवाल वही रहने वाले हैं, सवाल आपके चेंज नहीं होने वाले हैं, क्वेश्चंस वही आएंगे आपको, आपको अपने आप में रिविजन्स करना होगा। ध्यान दीजिएगा। श्री ब्रह्म महोत्सव जो है ये किस स्टेट में आपको ऑर्गेनाइज किया जाता है? फटाफट से अगेन वापस से सेम सवाल है, ब्रह्म महोत्सव आंध्र प्रदेश में, ये किस राज्य में? आंध्र प्रदेश में। चलो एक सवाल है, अगर मैं बोलूं कि आंध्र प्रदेश चूंकि साउथ इंडिया पड़ रहा है, यहाँ पे जो मंदिर आपके बनाए जाते हैं, मंदिर का स्टाइल क्या होता है बनाने का? टेम्पल जो होते हैं नॉर्थ इंडिया से कैसे अलग होते हैं? नॉर्थ इंडिया में जो मंदिर बनाए जाते हैं, जो साउथ इंडिया में मंदिर बनाए जाते हैं, उसमें डिफरेंस क्या होता है? Ma'am Dravida style, good. Rajjo, Aditya, Iqra, Ishnath, Dravidian style होता है। दो स्टाइल होते हैं, एक नागरा स्टाइल और द्राविडियन स्टाइल होते हैं। आप जब देखते हैं, आप जब साउथ में जाते हैं तो आप देखते हैं किस प्रकार के मंदिर होते हैं, द्राविडियन स्टाइल के मंदिर होते हैं। मंदिर का सबसे जो महत्वपूर्ण भाग होता है वो भाग होता है आपका, जिसे आप क्या बोलते हो, गृह भाग्य बोलते हो, जहां पे भगवान का वास होता है। किस पे जी? गर्भगृह, गृह भाग, मंडप, कल्याणम, अलग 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 पार्ट है। आपको जैसे मंडपम का पहले यूज होता था जब आपकी आरती होती थी तो वहां पे यूज होता था। आगे बढ़िएगा। बुरी बूट येलो फेस्टिवल जो आपका मनाया जाता है ये किन कब मनाया जाता है? अगर मैं बोलूं तो ये न्याशी, ये न्याशी ट्राइब है, जनजाति है, ये उनके द्वारा बेसिकली ये मनाया जाता है। Very very good, Arunachal Pradesh में मैम, बहुत अच्छे। The right of the man, ये किताब के ऑथर कौन है? बेटा सबका नाम थॉमस से ही है, तो थॉमस बोल के क्या होगा, सिर्फ Thomas? Fine. Next one, India ने सबसे पहली बार ओलंपिक गेम में किस में पार्टिसिपेट किया था? तब हम ब्रिटिशर्स के अंदर थे, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन एज अ इंडिया आप बताइए इंडिया ने कब पार्टिसिपेट किया था सबसे पहली बार ओलंपिक में?
1928, 1928, 1928। Roshan good, Rahul good. 1900 सबसे पहली बार, सबसे पहली बार पेरिस में हमने लिया था भाग। देश का प्रतिनिधित्व एंग्लो इंडियन कौन कर रहा था? रिचर्ड कर रहे थे। आगे देखिएगा, ग्रीन रेवोल्यूशन के फाउंडर कौन है? मैम लाया किसके दौरान पे? चलो आपको मैं बताती हूँ फाउंडर, आप मुझे बताइएगा कि ग्रीन रेवोल्यूशन जो लाया गया है उस काल पे प्रधानमंत्री कौन थे मैम? बस एमएस मैंने बता दिया आपको, एमएस स्वामीनाथन जो थे ये फाउंडर थे ग्रीन रेवोल्यूशन की। किस चीज के लिए आया था? फूड ग्रेन प्रोडक्शन के लिए लाया था, अच्छे क्वालिटी के फूड ग्रेन प्रोडक्शन। हम हर जगह अकाल में, एक बात बताओ, ब्रिटिशर्स जब, एक ध्यान से समझो, ब्रिटिशर्स जब यहाँ पे फेल हुए थे, है ना, ब्रिटिशर्स जब यहाँ पे फेल हुए थे इंडिया में, तो उनका मेन कारण एक ये भी था कि उनको यहाँ का टेम्परेचर के बारे में आइडिया नहीं था। हमारे यहाँ अकाल पड़ता था बहुत तगड़े तरीके से, कहीं अकाल पड़ गया, कहीं पे फ्लड आ गया, फसल नहीं हो पा रहा है। तो प्रॉब्लम ये थी कि ब्रिटिशर्स तो चलो ठीक है, वो चिल्लाते थे, हमें मारते थे, हमें जान से मार देते थे, खत्म। लेकिन ऐसा देश जब हमारा आज़ाद हुआ तो हमारे लिए बहुत मेजर कंसर्न था ये सोचना कि भैया एक बात बताओ, अपने यहाँ पे अकाल आ रहा है, आ रहा है तो क्या करेंगे उसके लिए? हमें ज़रूरत है अपने फसल पे कॉन्सेंट्रेट करने के लिए कि हाँ अपने फसल को अच्छे तरीके से उपजाएं। तुम्हें क्या लगता है कि आज हमारे यहाँ अकाल नहीं आता होगा, आज फ्लड नहीं आता? आता है लेकिन पता नहीं चलता क्यों। आज कहीं पे अकाल आता है, तुम्हारा ट्रेन का सर्विस है, फ्लाइट का सर्विस है, हम तुरंत एक जगह, एक राज्य से दूसरी राज्य में, एक जो पास की राज्य है, मान लो पंजाब में आ गया है ना, तो हमने कहा जो उसके सबसे पास की राज्य है हम उससे उसको फूड सप्लाई भिजवा देते हैं। तो आज क्या ट्रांसफर, आपका जो पहुंचना एक दूसरे के पास बहुत आसान है, ट्रांसपोर्टेशन बहुत आसान है। कहीं पानी की कमी होती, गैलन पर गैलन ट्रेन में भर के पानी भिजवा दिया जाता है। आज भी सारा का सारा एक बार फूड क्राइसिस हम मिटा देते हैं। तब के टाइम पे क्या था, अंग्रेजों को लूटना था, अंग्रेजों को देश नहीं संभालना था। अब देश को जब संभालना होता है तो आप एक दूसरे के सपोर्ट से देश को संभाल लेते हैं। अंग्रेज क्या करते थे, समझो बातों को, एक जगह पे अगर क्या हुआ तुम टैक्स नहीं दे पाए, मारते थे, उनको हर जगह से टैक्स चाहिए होता था। बंगाल से मिला है, बंगाल से क्यों नहीं मिला, अकाल आ गया तो दूसरी जगह से लो टैक्स, बंगाल को फिर उसी हालत में छोड़ देते थे। तो वहां पे मेन क्राइसिस आता था, वहां पे लोगों के लिए प्रॉब्लम आता था। आप समझ रहे हो बातों को जी? आपने जो उस टाइम पे जो देखा कि बहुत बहका के जैसे बहुत सारे कन्वर्जेंस हुए, बहुत सारी चीजें क्यों हो रहे थे, भूखमरी आ रही थी, सरकार सपोर्ट नहीं कर रही थी। अब सरकार तो उस समय ब्रिटिशर्स थी। खैर अभी तो बहुत सारे वेब सीरीज आ गए हैं, बहुत कुछ वेब सीरीज में आप लोगों को दिख ही गया है, मैं क्या बोलूँ। आगे बढ़ते हैं, नहीं अपना चैनल होता तो बताती। नारोरा एटॉमिक पावर प्लांट जो है ये आपकी कहाँ पे सिचुएटेड है?
उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उत्तर प्रदेश में बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट जो है आपका, बुलंदशहर में ये आपका वहां पे मौजूद है। वर्ल्ड बैंक ग्रुप जो है ये फैमिली है, कितनी ऑर्गेनाइजेशन की फैमिली है, फटाफट से बताइएगा। मैंने बोला ना फैमिली मतलब किसकी पेरेंट कंपनी कह सकते हो, कितने बैंक्स इसके साथ और भी जुड़े हुए हैं। यूपी चला गया, दो पाँच चार पाँच दो पाँच, टोटल कितने हैं इसके पास अभी? पांच। Done. Doctor Bhupen Hazarika cricket stadium कहाँ पे स्थित है आपकी? गुवाहाटी में। कहाँ पे? मैंने सुना आजकल गुवाहाटी में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट का एक्सट्रीम काम चल रहा है, बहुत सारा नई नई चीज़ें वहाँ पे लाई जा रही हैं। ऑल्दो तो पहले से डेवलप था, लेकिन अभी बहुत सारा चीज़, बहुत सारी चीज़ें जो है वो इंट्रोड्यूस की गई हैं, बहुत कुछ नया वहाँ पे लाया जा रहा है, शहर का ब्यूटिफिकेशन किया जा रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत वहाँ पे अभी लाई जा रही हैं। Yes, talking about ma'am Guwahati. अगले सवाल पे आइएगा, किस विटामिन की कमी से पेलाग्रा होता है? किस विटामिन की कमी से? देखो विटामिन की कमी बड़ी खतरनाक होती है, बहुत बहुत खतरनाक। कोई भी विटामिन हो, क्यों बोलते हैं कि बॉडी चेकअप कराना चाहिए आपको, देखते रहना चाहिए कि कौन सा विटामिन बॉडी में किस चीज़ की कमी हो रही है। Ma'am B three, B three, B three, good, बहुत अच्छे, बी थ्री। आप कहते हो ना कई बार आपको चिड़चिड़ापन सा लगता है कि कभी चीज़ें अच्छी नहीं लग रही होती, विटामिन की वजह से होता है। विटामिन डी अगर शरीर में कम हो जाता है, ठीक है, आपकी हड्डियों पे प्रभाव पड़ता है, आपकी फेस पे, आपका मन चिड़चिड़ा हो जाएगा, आपको टायर्डनेस लगेगी, थकान लगेगी। और सबको, आप हो मैं हूँ, हम सब में विटामिन डी की कमी है, यकीन मानिए सब में। डेक्कन फेस्टिवल जो कि पाँच दिन का लॉन्ग फेस्टिवल होता है, बेसिकली वहाँ के कल्चर को ये दर्शाता है। तो ये जो डेक्कन फेस्टिवल है ये असल में किस स्टेट से जुड़ा हुआ है? किस स्टेट से जुड़ा हुआ है? Very very good, Andhra Pradesh, very good, बहुत अच्छा, आंध्रा से जुड़ा हुआ है। अब मैंने आपको पहले भी आपको इसके बारे में बताया था कि यहाँ पे पर्यटन विभाग जो है इसको आयोजित करता है, यहाँ के कल्चर के बारे में दिखाया जाता है, यहाँ पे आपको जानकारी दी जाती है, फूड है, कपड़े हैं, वहाँ का आर्ट है, उसको एक तरीके से शोकेस करना। जी आगे बढ़िएगा। आपको बताना प्रिंस ऑफ भंगारा किसको रेफर किया गया है? Who among the following is referred as a prince of Bhangra? क्या है? भांगड़ा यार, हे भगवान कैसे लिखा गया है Bhangra, due to the Bhangra music. Ma'am एक ही तो है, मतलब पंजाबी म्यूजिक बता लीजिए, भांगड़ा कह लीजिए, एक ही तो है मैम पंजाबी गॉड, जिनके गाने को सुन के मतलब मैं बोलूं मुर्दा आदमी भी उठ खड़ा होगा। मैं सच बता रही हूँ, तुम नींद में होगे ना अगर कि यार अभी नींद आ रही है, अभी नहीं अच्छा लग रहा है, नहीं यार बस नहीं, वो जो है ना Sukhbir Singh, one and only legend Sukhbir Singh. ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आप इनके गानों पर थिरकना शुरू ना करें। और अगर आप दिल्ली में हैं, पंजाब में हैं, अगर आप बचपन में वहाँ बड़े हुए हैं, तो मतलब आपने इनके गाने सुन के अपनी ज़िंदगी बिताई है। जैसे सुबह यहाँ पे कुत्ते भौंकते हैं ना, तो ऐसा होता है कि आप सुबह सुबह वहाँ पे निकल रहे हो, बाहर निकल रहे हो, ठीक है, चारों तरफ गली गली से आवाज़ आ रही है, कोई उधर फुल वॉल्यूम में गाना बजा रहा है, कोई उधर फुल वॉल्यूम में गाना बजा रहा है। चलिए बताइएगा। Period group in the modern periodic table ma'am, period seven group eighteen, very very good, period seven group eighteen, बहुत अच्छे। गाइस आपका टेलीग्राम का चैनल है तो क्लास एंड होने के बाद आपको सारी पीडीएफ जो होंगी आपने यहीं पे जानी है। हम्म मैम वो डॉगी को क्या हुआ? कुछ नहीं बेटा, सुबह सुबह भौंक रहा था तो मैंने जाने दो। आगे बढ़ते हैं। Chemical name of battery acid का केमिकल नेम क्या होता है? सल्फरिक एसिड। सुमन बहुत अच्छा, पवन अच्छा, good good good, Rajjo, Ishnath very good. इसका जवाब सबका सही आया है, सबका ही सही आया है। कलरलेस है, ऑर्डरलेस है। नेक्स्ट वन, हरिसेना जो कि कोर्ट पोएट थे, किसके? समुद्र गुप्ता के कोर्ट पोएट थे। अब एक बात बताना, समुद्र गुप्ता को माना जाता है एक महान योद्धा के तौर पे माना जाता है, एक महान योद्धा। जो भी योद्धा आया वो इनके बाद ही योद्धा आया। कवि कह लीजिए तो बड़े अच्छे कवि थे, वीणा वादक कह लीजिए, अच्छा वीणा बजाने आता था, है ना। वीणा कह लीजिए कि वीणा बहुत अच्छा बजाते थे। हर एक चीज, कला के बारे में कह लीजिए तो कला के बारे में हर एक चीज। अच्छा नेक्स्ट वन, अच्छा गुप्ता शासनकाल के दौरान पे इनके कोर्ट में जिस भाषा का उपयोग होता था वो भाषा कौन सी थी, कोई बता सकते हो? यस, भारत का नेपोलियन, भारत का नेपोलियन, संस्कृत। याद रहेगा ये बात, जरूर याद रखना। उसका किस भाषा का उपयोग होता था मैम? संस्कृत भाषा का उपयोग होता था। Next one, okay, pay attention. Which of the following separates the Little Andaman from South Andaman of India? Sanskrit, Sanskrit, Sanskrit ma'am. अरे रज्जू ने सबसे पहले जवाब दे दिया मैम, मिनी खोए। ओके दोबारा एक बार सोचो बेटा, एक बार दोबारा सोचते हैं। पवन गुड, पार्ले जी, यस, डनकन। क्या कहा? डनकन पैसेज जो है ये इन दोनों को असल में क्या करता है, अलग कर रहा है, सेपरेट कर रहा है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा अगले सवाल की तरफ। Which of the following is largest stupa of India? सबसे लार्जेस्ट स्तूपा कौन सा है? फटाफट से, फटाफट से। अच्छा चलो इसको ऐसे थोड़ा सा डिकोड करते हैं इस वाले क्वेश्चन को। कैसे? बुद्धिज्म कहाँ से शुरू हुआ? बिहार से शुरू हुआ। सम्राट अशोक कहाँ से थे? सम्राट अशोक कहाँ से थे? बिहार से थे। तो मैम स्तूपा होना कहाँ बनता है? मैम बिहार में बनता है। अब मैं आपकी जानकारी बता दूं कि बिहार के चंपारण में ये है, बिहार के चंपारण डिस्ट्रिक्ट में ये आपका स्थित है, जिसका नाम है केसरिया तेरा इश्क है पिया। यस जी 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 जी। आप और सारा तेंदुलकर बिल्कुल सिस्टर लगती हैं। शुक्रिया बता देने के लिए, केस में हेल्प करेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। With which musical instrument was the Ali Akbar Khan associated? फटाफट से। ये कौन है? लो मैं आ गया, क्या आ गया? सरोद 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 सरोद। पहले भी आपको हमने एक बात बताया है सरोद के बारे में कि सरोद क्या है। ये बिल्कुल ही जैसा आपका वीणा होता है ना, गिटार होता है, बिल्कुल एग्जैक्ट ही वैसा है, बस इसके डायमीटर में फ़र्क है, लंबाई चौड़ाई में फ़र्क है। ऑल्दो ये वही स्ट्रिंग का ही, आपका तार का ही काम है, स्ट्रिंग का ही है। आगे ध्यान दीजिएगा, इनमें से कौन सा एसिड जो है आपके स्पिनच में पाया जाता है और कितने लोगों को पालक पसंद है? तो तुम लोग इंसान नहीं हो। कितने लोगों को पालक पसंद है भैया? मैम सी साइट्रिक एसिड इसमें कैसे पाया जाएगा मेरा बउआ, थोड़ा तो दिमाग लगाओ। Oxalic, yes oxalic acid. Ma'am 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 कैसे आदमी तुम लोग कैसे खा लेते हो पालक, हे भगवान। मम्मी बोलते बोलते थक गई और मैं सुनते सुनते। आगे ध्यान दीजिएगा, मार्च 2022 में सबसे हाईएस्ट मोटरेबल पास यानी दर्रा कौन सा है, इसके बारे में हमने आपको पहले पढ़ा रखा है। खारदंगा खारदंगा खारदल्ला, वेरी वेरी गुड, बहुत अच्छे, गुड।
हम्म ठीक है। अभी तो एक दो लोगों का जवाब मुझे पता नहीं क्यों फिर भी गलत ही आ रहा है, इतना समझने के बाद भी। बाकी सारे लोगों ने सही जवाब दे दिया उसके बाद भी। खारदंगला ये कहाँ पर है आपकी? लद्दाख में है। कहाँ पर है आपकी ये? लद्दाख में है। एरिया याद रखिएगा, इतना आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। महावीर जयंती जो है ये कब मनाया जाता है? Very very good. Mahavir Jayanti कब मनाया जाता है? फटाफट से। अप्रैल में। अगर मैं जैनिज्म की बात करूं तो जैनिज्म में जो 24वें तीर्थंकर थे आपके, ये कौन थे? कमेंट सेक्शन में जवाब, कमेंट सेक्शन में जवाब चाहिए मुझे। जैनिज्म की twenty fourth Mahavir, good. Suman Chakraborty, Abhiveera, everyone good. Razia Sultana किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश की बेटी थी। अब पूरी कहानी सुन लो जल्दी से, इसको कहानी को कर लेते हैं, दो मिनट का भी टाइम नहीं लगेगा। फर्स्ट स्लेव डायनेस्टी में मेंबर, मेंबर क्या, इसको सुल्तान भी नहीं बुला सकती हूं मैं। शासक कौन था? सबसे पहला शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ये तुम्हारा पहला था। दूसरा तुम्हारा इल्तुतमिश था। इल्तुतमिश वो था जिसने सुल्तान की उपाधि को ग्रहण किया, ठीक है, बगदाद के खलीफा से, बगदाद के खलीफा से सम्मान सूचक वस्त्र प्राप्त किए और दिल्ली अपना कैपिटल को ट्रांसफर किया, ठीक है, दिल्ली अपने कैपिटल को ट्रांसफर किया। ऐबक कौन था? लाक्ष बख्श की उपाधि ग्रहण करने वाला, जजिया कानून को लगाने वाला, है ना। और जजिया, और इसने क्या क्या काम किए थे मैम? इसने कुवैतुल इस्लाम मस्जिद बनाया, कुवैतुल इस्लाम मस्जिद बनाया, जो कि इंडिया का सबसे पहला इस्लामिक मॉन्यूमेंट के तौर पे जाना जाता है भारत का। दूसरा, इसने कुतुब मीनार का निर्माण का काम शुरू करवाया। क्या करवाया? कुतुब मीनार के काम का निर्माण का कार्य शुरू करवाया। ऑल्दो ये कभी खत्म नहीं कर पाया, लेकिन इसने शुरू करवाया। ढाई दिन का झोपड़ा कहते हैं कि इसी ने करवाया, उसके बारे में अलग अलग जिक्र है, लेकिन ये भी कहा गया है। अब देखो, इतनी बातें समझ में आई, हर किसी से तुमने चार से पांच बातें कर ली, चार से पांच बातें कर ली, इतना इनफ है तुम्हारे लिए। अब क्या होगा, इल्तुतमिश के बाद इनकी बेटी आएगी रजिया सुल्ताना। इतने बेटे थे, इन बेटों के बाद भी इसने अपनी बेटी को काबिल मानता था कि गद्दी पे बैठने लायक। अपनी बेटी को हर चीज की ट्रेनिंग दी थी, चाहे घुड़सवारी हो, चाहे शासक की नीति हो, हर एक चीज। कितने सारे इतिहासकारों ने कहा था कि रजिया में बस एक कमी थी कि वो एक महिला थी। चाहे हबतुल्ला का इतिहास उठा के देख लो, <clears throat> चाहे एबर्टी का इतिहास उठा के देख लो, हर किसी ने इसके बारे में कहा था कि रजिया में बस एक कमी थी कि वो एक महिला थी, जिसकी वजह से लोगों को बर्दाश्त नहीं हुआ और मार दिया गया इसे जान से। और इसे अपने ही राज्य को मांगने के लिए कितने लोगों से इसको अपना राज्य मांगना पड़ा, अपना हक खुद मांगना पड़ा इसको, जबकि खुद इसका हक था।
आगे बताइएगा, कोरियोलिस फोर्स जो है ये किससे जुड़ा हुआ है? मैम अविनाश कह रहा ma'am A, Sachin A, very good. किससे जुड़ा है मैम? ये अर्थ रोटेशन से जुड़ा हुआ है, कंप्लीट तरीके से हम लोग सबको पता है। आगे देखिएगा, which of the following physical quantities has same the SI unit of the work? Ma'am energy same है दोनों का। आगे देखिएगा, इनमें से अगर मैं आपको बोलूं सेडिमेंट्री रॉक का एग्जाम्पल दीजिए मुझे फटाफट से, सेडिमेंट्री रॉक का एग्जाम्पल, सैंडस्टोन, सुमन गुड। आगे, होलसारा टेम्पल जो है ये किस राज्य में लोकेटेड है, आपकी कहाँ पे स्थित है? होलसारा याद करो, कर्नाटका में। अच्छा, अगर आप चूंकि कर्नाटका के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं लिखूंगी यहाँ पे विजयनगर एम्पायर, ठीक है। तुम मुझे ईयर बताना, विजयनगर एम्पायर हरिहरा बुका के द्वारा, किन के द्वारा? हरिहरा और ईयर बताओ। 1336, 1336, 1336। अरविंदो वंश कब आएगा यहाँ पे? तोलवा चलेगा, सालो, सालुआ वंश चलेगा, सब चलेगा। अरविंदो वंश कब आएगा यहाँ पे? यहाँ पे बाद में फिर चेंज होगा ना, तो अरविंदो वंश कब आएगा? चलो इसका 1336 is done, clear, final. अब बताओ विजयनगर एम्पायर में अरविंदो वंश का, अरविंदो कह लो, अरविंदो वंश कह लो, ये बताओ मुझे, लास्ट में बोलने से नहीं होगा, ईयर बताइए मुझे। 1505, what about 1565? What about 1565? यहीं पे गड़बड़ करते हो तुम लोग। जहां से डायनेस्टी चेंज हो रही है, जहां से एक साथ चल रहा था तालुआ वंश चल रहा था, सालुआ वंश चल रहा था, जहां से जाके डायनेस्टी जब तुम्हारी जाके जब चेंज होगी, वहां से कौन बताएगा? आगे देखना, स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है ये सेटअप किया गया है गवर्नमेंट को in order to attract what. कभी भी अगर हमने कहा कि आर्थिक, विशेष आर्थिक क्षेत्र स्थापित किए गए हैं ताकि हम ज्यादा से ज्यादा फॉरेन कंपनीज को इनवाइट कर सके इंडिया में कि आप आइए हमारे यहाँ के इन्वेस्टमेंट कीजिए। अब आपके अगर इन्वेस्टमेंट हो रहा है, आप समझ रहे हो, आपका देश आगे बढ़ेगा। सिर्फ आप क्या कहते हो कि सिर्फ हमारे पैसे से हम देश आगे नहीं बढ़ा सकते, हमें बाहर के लोगों के इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ेगी, फैक्ट्री एस्टैब्लिश होंगे, हमारे लोगों को जॉब मिलेगा। अब जो लोग कमा रहे हैं तो कमा तो रहे हैं इसी बाउंड्री में। अब चलो फैक्ट्री स्थापित हुई है तो कमा तो इसी बाउंड्री के अंदर रहे हैं, तो यानी जो हमारी जीडीपी इसी में कैलकुलेट हो रही है, भारत के टेरिटरी के अंदर कमा रहे हैं, अब यहीं पे कैलकुलेट हो रही है। अगर यूएसए वगैरह में उतनी सारी फैक्ट्री स्टैब्लिश्ड है, इतनी बड़े बड़े कंपनी स्थापित है, तो आप जो कमा रहे हो, आप तो कमा वहां रहे हो ना, आप किसको दे रहे हो कमा के, आप किसको बेनिफिट किसको दे रहे हो आप?
Give me a second. Benefit किसको दे रहे हो आप? उस पर्टिकुलर स्टेट को दे रहे हो, उस पर्टिकुलर राज्य को दे रहे हो आप, उस पर्टिकुलर देश को आप बेनिफिट दे रहे हो, आप उसको मदद कर रहे हो ग्रो करने में। हाँ, टेक एग्जाम्पल सिंगापुर, कितने लोग हैं जो आईटी सेक्टर वाले ऑन सेट जाना चाहते हैं सिंगापुर में। सिंगापुर में जस्ट नेम इट, कैसी कौन सी चीज़ जो नहीं है। आगे देखिएगा, गीता गोपीनाथ जो है ये पहली वुमेन बन चुकी हैं ऑक्यूपाई करने का एक पोजीशन आ किसमें आपकी। आइए, मैं मैंने क्यों बता दिया जवाब चीफ इकोनॉमिस्ट की पोजीशन को, अरे यार, okay, international monetary fund IMF में, ठीक है, डन। अच्छा, अब तो जवाब आएगा ही ma'am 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 IMF IMF, अब तो जवाब आएगा ही आएगा तुम लोग का, अब थोड़ी ना ऐसा है। ओके गाइस, तो ये आज आपका ऑफर चल रहा है, ऑफर का आज आपका ये आखिरी दिन है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं ज्वाइन किया है तो इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। आपकी अगर एमटीएस की बैचेस है या फिर अगर कोई और आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जैसे आईबी की तैयारी हो गई, स्टेट पीसीएस है, या फिर देखो यहाँ पे एक ही फ़ायदा है, मैं तुमको जेन्युइनली बताती हूँ, इसलिए नहीं क्योंकि आपको testbook के टीचर्स मिल रहे हैं, मैं मिल रही हूँ, बाकी लोग मिल रहे हैं, नहीं, सारे प्लेटफॉर्म के मिल जाएंगे। जैसे अगर तुम बिहार की बात करते हो कि मैम मैं बिहार एग्जामिनेशन ले रहा हूँ, तो बिहार में जो सबसे बहुत नामी टीचर हैं, है ना, रहमानी सर है, बाकी लोग हैं, सबके आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, है ना। आप अगर बात कर रहे हो कि मैम ऐसे मैम SSC लेना है, है ना, तो दिल्ली के जितने आपको ऑफलाइन कोचिंग्स हैं उनके आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे सारे आपके रिकॉर्डेड फॉर्म में, सारे के सारे लेक्चर्स जो हैं ये आपको ज़रूरी है, ठीक है, वो सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। कोड लगाना है आपको दिव्या का, ये आपका टेलीग्राम का चैनल है, इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। अच्छा, क्वेश्चंस खत्म हो गए हैं, समझ गई। ये आपका टेलीग्राम का चैनल है, इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। Okay guys, okay, thank you so much guys इतना प्यार देने के लिए। हमेशा खुश रहिए, टेंशन से दूर रहिए, जितना पॉसिबल हो पाए, जितना जितना पॉसिबल हो पाए। आप चाहे CHSL की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप एमटीएस की तैयारी करो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जिंदगी में जितना ज़्यादा हो सके स्ट्रेस को अवॉइड कीजिए। मुझे पता है कि स्ट्रेस ऐसा हो नहीं सकता कि टेंशन ज़िंदगी में आए ना। कोशिश कीजिए कि नेगेटिव लोगों से दूरी बनाइए, जो आपसे अननेसेसरी सवाल पूछ रहे हों, जो आपको नीचा दिखाना चाहते हो लाइफ में। देखो तुम्हें और हमें सबको पता होता है कि कौन सा इंसान हमें नीचा दिखाना चाहता है, बट हम अपने आ, क्या बोलते हैं इमोशन के चक्कर में हम दूर नहीं हो पाते लोगों से। तो हमेशा एक काम कीजिए, अपने आप को लोगों से दूर कीजिए और अपने को एक सेफ जोन में लाइए। सेफ जोन मतलब जहाँ पे आपकी पॉजिटिव वाइब हो, जहाँ पे तुम खुद गिरो तो खुद को संभाल सको। अगर कोई मदद नहीं कर रहा है तो ऐसा भी मत करिए, किसी को नीचे गिराने भी मत दीजिए। ओके, तो खुश रहो, आबाद रहो, bye bye, take care everyone, thank you so much guys for your love and support. Do like, share and subscribe. Bye bye, मिलेंगे रात के नौ बजे आप लोगों से। उससे पहले साढ़े तीन बजे एप्लीकेशन के ऊपर सारे लोग आ जाइएगा भैया।